हाय गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूं इन्हीं तीनों smartphone यानी कि ROG Phone 3, OnePlus Nord 2 और Mi 10T, इन्हीं तीनों smartphone का करने वाला हूं CPU throttle test. यानी इस टेस्ट के बाद आपको पता चल जाएगा कि कौन सा प्रोसेसर कितना थ्रॉटल करता है। और यहाँ पर स्पेसिफिकेशन मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बता दी थी और एक बेंचमार्किंग टेस्ट मैंने ऑलरेडी कर दिया है इन्हीं तीनों smartphone का। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं आई बटन में कार्ड दे रहा हूँ, आप उस वीडियो को जाकर जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम करने वाले हैं इन्हीं का CPU throttle test, जिससे आपको क्लियर आइडिया लग जाए कि कौन सा प्रोसेसर कितना थ्रॉटल करता है। ये वीडियो बहुत ही शॉर्ट होने वाली है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही कमाल कमाल के और वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस टेस्ट को। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, आप अपने सजेशन को भी कमेंट में दे सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर AnTuTu, AI और गीकबेंच तीनों का ही स्कोर मैंने आपको पिछली वीडियो में शो किया था और आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ CPU Throttling Test. तो तीनों ही smartphone पर मैंने इस एप्लीकेशन को ओपन कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो smartphone है तीनों पर मैं यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कोई भी smartphone अभी थ्रॉटल नहीं कर रहा है इनिशियल फेज़ में। और आप ROG Phone 3 को देख सकते हैं कि कितनी अच्छे से ये सारी चीज़ों को हैंडल कर रहा है। अभी तक कहीं भी मुझे कहीं भी ROG Phone 3 में थ्रॉटल देखने को नहीं मिला है। और वहीं बात करें तो Nord 2 में तो थ्रॉटलिंग यहाँ पर तो अभी नहीं दिख रही है, बट यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं कि स्नैपड्रैगन के 865 वाले प्रोसेसर ने यानी कि Mi 10T smartphone ने यहाँ पर थ्रॉटल करना स्टार्ट कर दिया है। तो बहुत ही शॉकिंग रिजल्ट मुझे यहाँ पर रिसीव हो रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो Mi 10T smartphone है उसने यहाँ पर थ्रॉटल करना शुरू कर दिया है और यहाँ पर जो Nord 2 है वो काफ़ी अच्छे से सारी चीज़ों को हैंडल कर रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ROG Phone 3 है कितनी कंसिस्टेंट तरीके से परफॉर्म कर रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्राफ को कि जो Mi 10T smartphone है उसका ग्राफ मतलब नीचे ऊपर हो रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो येलो लाइन दिख रही है, मैं आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए कि ये जो येलो लाइन होती है वो ये शो करती है कि आपका smartphone जो है वो स्ट्रेस को अच्छे से हैंडल नहीं कर पा रहा है, मतलब हैंडल कर रहा है बट उतने अच्छे से हैंडल नहीं कर रहा है। वहीं ROG Phone 3 की बात की जाए तो ये काफ़ी अच्छे से हैंडल कर रहा है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी शॉकिंग है कि यहाँ पर जो OnePlus Nord 2 है उसने यहाँ पर थ्रॉटल करना स्टार्ट कर दिया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें भी जो येलो लाइन्स है वो स्टार्ट हो गई है। तो ये जो थ्रॉटल टेस्ट है, आप मैं आपको बता दूं कि इस थ्रॉटल टेस्ट को मैं पूरा का पूरा 10 मिनट तक करने वाला हूं। तो वीडियो में आपको थोड़ा सा स्किप करके दिखाते चलूँगा ताकि आप बोर ना हो जाएं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी तक तो जो स्कोर है वो यहाँ पर ROG Phone 3 ने काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है सारी चीज़ों को और ये कंसिस्टेंट परफॉर्म करता चला जा रहा है। वहीं OnePlus Nord 2 की बात करें तो वो भी काफ़ी कंसिस्टेंट परफॉर्म करने के बाद यहाँ पर उसका जो स्कोर है वो अब ढीला पड़ने लग रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो Mi 10T smartphone है वो तो मतलब हार ही मान चुका है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Mi 10T जो smartphone है मुझे यहाँ पर जो ऑरेंज लाइन्स है वो भी यहाँ पर शो होने लग रही है, यानी कि ये जो smartphone है वो CPU इसका जो थ्रॉटल हो रहा है वो अच्छे से इसको हैंडल नहीं कर पा रहा है। तो वहीं ROG Phone 3 की बात की जाए तो कंसिस्टेंट ये परफॉर्म करता चला जा रहा है और जो OnePlus Nord 2 है वो भी काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Mi 10T smartphone अब परफॉर्म अच्छे से नहीं कर पा रहा है। तो अब अगले पाँच मिनट के बाद मैं आपको बताता हूँ कि इनके स्कोर्स क्या हैं। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं इस टेस्ट को और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा थ्रॉटल कर रहा है वो है यहाँ पर OnePlus nord 2। जी हाँ, अभी तक सबसे ज़्यादा थ्रॉटलिंग मुझे OnePlus nord 2 में देखने को मिल रही है, जैसा कि आप यहाँ पर ग्राफ के हिसाब से देख सकते हैं। बट यहाँ पर Mi 10T भी उससे पीछे नहीं है, Mi 10T भी काफ़ी लैग कर रहा है और इस इस टेस्ट में ये बहुत ही ज़्यादा थ्रॉटल कर रहा है। वहीं बात करें जो ROG Phone 3 है वो कंसिस्टेंट परफॉर्म करता चला जा रहा है, कंसिस्टेंट परफॉर्म कर रहा है। और मैं यहाँ पर देख सकता हूँ और आप भी यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ROG Phone 3 है उसका भी ग्राफ धीरे-धीरे अब नीचे आना शुरू हो चुका है। बट यहाँ पर जितना ग्राफ इस Nord 2 का आया है और जितना Mi 10T का आया है उतना ROG Phone 3 का नहीं आया है। तो यहाँ पर बैटरी भी अब लगभग से ख़त्म होने वाली है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो परफॉर्मेंस आप यहाँ आपको यहाँ पर दिख रही है वो यहाँ पर 150 शो कर रहा है, 179 इसके, आ, इसके पास और यहाँ पर 190 इसमें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आगे के जो स्कोर्स हैं मैं आपको यहाँ पर अगले पाँच मिनट बाद दिखाता हूँ। और यहाँ पर जाते जाते मैं आपको बता दूँ कि ये जो Mi 10T smartphone है उसने यहाँ पर लाल ग्राफ को भी शो कर दिया है, यानी कि अब इसका जो CPU है वो थ्रॉटल करना स्टार्ट कर चुका है। और वहीं आप देख सकते हैं कि ये, ये अपनी जगह पर अभी बरकरार है। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं आठ मिनट इस टेस्ट को कंप्लीट हो चुके हैं और जो अब Mi 10T smartphone है उसने अब बुरी तरीके से थ्रॉटल करना स्टार्ट कर दिया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो Nord 2 smartphone है वो अभी कंसिस्टेंट बना हुआ है और जो ROG Phone 3 है वो इन सब का बाप है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छे से ये स्कोर को गेन कर रहा है। और वहीं जो Mi 10T smartphone है उसने अब थ्रॉटल करना स्टार्ट कर दिया है और 90 के नीचे आ गया था ये जो स्कोर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। वहीं आप यहाँ पर देख सकते हैं जो CPU monitor ये जो ग्राफ है वो कंसिस्टेंट तीनों में ही है। बट यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नीचे वाला जो मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है यहाँ पर CPU की, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि not Mi 10T में थ्रॉटल करता हुआ दिख रहा है, बट वहीं Nord 2 में कहीं कहीं पे थ्रॉटल है। बट यहाँ पर जो ROG Phone 3 है सरप्राइजिंगली यहाँ पर कहीं भी थ्रॉटल मुझे दिख नहीं रही है। तो यहाँ पर नाइन मिनट भी कंप्लीट हो चुके हैं और मुझे लगता है कि ये जो smartphone है Mi 10T वो सबसे पीछे रहेगा।
और वहीं Nord 2 जो है उस टेस्ट में आगे निकलता हुआ दिख रहा है और जो ROG Phone 3 है इसका कंपटीशन Nord 2 से चल रहा है। तो सॉरी गाइज, यहाँ पर इस टेस्ट को एंड करना पड़ेगा। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Mi 10T जो smartphone है वो जब तक इस थ्रॉटल टेस्ट को कर रहा है तब तक मैं इस टेस्ट को भी आगे बढ़ाऊंगा और जैसे ही ये smartphone ख़त्म होगा मैं यहाँ पर आपको इनिशियल स्कोर्स दिखा दूंगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो Mi 10T smartphone है वो उसकी बैटरी अब ख़त्म होने वाली है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम इस टेस्ट को स्टॉप कर देते हैं और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो तीनों ही smartphone है सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट रहा है ROG Phone 3, फिर उसके बाद Nord 2 और तीसरे पर यहाँ पर जो सबसे लास्ट यहाँ पर गेन किया है स्कोर उसने यहाँ पर Mi 10T। Maximum आप देख सकते हैं कि 211 और यहाँ पर 257 और यहाँ पर 229। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो Mi 10T smartphone है उसने तौबा बोल दिया है। तो इसी के साथ हम इस टेस्ट को भी एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।